दोस्तों सर्दियों का मौसम आ गया है और सर्दियों के मौसम में कुछ बाते हैं विसेश जो आपको अपने बकरे बक्रियों को करनी ही पड़ेगी उस बातों में क्या है नमबर वन आप उसकी डिवार्मिंग करवाईए अगर आपने नहीं करवाईए है तो और दस दिन के लिए लिवर्टोनिक दे दीजिए जो भी गरम आहार आप देना चाहते हैं उनको सुरू कर दीजिए जो भी ठंडे आहार आप दे रहे थे उनको मेथी ये 20 ग्राम मेथी परती बकरी को आप जरूर खिलाएए मेथी दाना इतना इंपोर्टेंट है इतने विटामिन मिनरल इसमें है इतने डाइजिसन की कैपेशिटी इसके है इतना ये ग्रोथ करवाती है फेट बढ़ाती वजन बढ़ाती यानि इसके गून जो है वो ब लेकिन मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य है कि अगर आपने अभी तक मेथी नहीं खरीदी है तो मोसम आ गया है अब आप मेथी खरीद लीजिए और रोज ज़्यादा की आउश्यक्ता नहीं है 20 ग्राम मेथी उस बकरी को दीजिए जो मिल्किंग में है जो दूद ग्राम भी दे सकते हैं लेकिन प्रिग्नेंसी में भी मेथी बहुत अच्छी रहेगी आप मेथी कई रूपों में खिला सकते हैं मेथी को आप भीगोगर के खिला सकते हैं मेथी को आप बोयल करके खिला सकते हैं और कई भाई जो है मेथी का पाउडर बना करके भी खिला दे थोड़ी सी कड़वी होने की वज़े से डायरेक्ली बगरियां खाती नहीं है तो थोड़ा सा गुड बगरा मिला दीजिए, सर्दी के मौसम में बहुत शांदार रहेगा, ये मेरी बात आप नौट कर लीजिए, 20 ग्राम जो मेती है ना, वो बहुत ही शांदार साबित होने व होता है, संतुलित का मतलब उसमें खली भी मिलाइए, चूरी भी मिलाइए, जो प्रोटीन के सोर्स है, इसके अलावा आप उसमें अनाज मिलाइए, जो कार्भाहेड़ेट के सोर्स है, ठीक है, तो उनको आप दीजिए, मिनरल मिक्सर और नमक दीजिए, नमक जो है, वो आप खिलाइए मैथी रोज और ये पूरे काम कीजिए फिर देखिए कमाल चमतकार होना तैह है और इम्मुनिटी भी बड़ेगी इम्मुनिटी बड़ेगी तो बक्रियां जो आगे बीमार होने वाली है न सर्दी जुगाम खासी वो भी नहीं होगी तो आज ही से 20 ग्राम मेथी पड़े सुरू करतीजिए